प्यार इस दुनिया का सबसे खोबसूरत एहसास माना जाता है जो इस दुनिया में सबसे अन्मोल होता है इसलिए हर इंसान की चाहत होती है कि उसके जीवन मों से सच्चा प्यार हासिल हो सके लेकिन इस दुनिया में बहुत कम ही लोग ऐसे होते ही जिनकी किस्मत अच्छी होत नहीं तो ऐसे न जाने कितने लोग होते हैं जो पूरी जिन्दगी सच्चे प्यार की तलाश में बठकते रहते हैं लेकिन उन्हें प्यार नसीब नहीं होता वहीं इस बात से हम तो सब अच्छी तरह से वाफिक हैं कि इस दुनिया में भगवान ने हर किसी के लिए किसी ना किसी को बनाया है और अक्सर आपने लोगों को कहते हुए जरूर सुना होगा कि जोडियां तो भगवान के दौर स्वर्व में ही बनती हैं यहां अकर तो इंसान बस अपनी बनिवनाई जोड़ी से मिलता है वाबजूत इसके कई बार इंसान कई अपने जीवन साथी की तलाष नहीं कर पाता एक बार में जीवन साथी की तलाष न कर पाने की वज़ह सी मनुष को बार-बार भटगना पड़ता है हमारे जोतिष शास्त्र में इसके बारे में भी विस्तार से जानकरी दी गई है कि जिन नामों की जोड़िया स्वेम भगवान ने स्वर्व में ही बना दी है उन्हें किसी भी परिस्थिती में कोई अलग नहीं कर सकता है इसलिए हम आपको इससे जुड़ी कुछ ऐसी बातों की बारे में बताने वाले हैं जिससे कि आपको सच्चे जीवन साथी को ढूनने में काफी जादा आसानी होगी तो चलिए आपको बताते हैं पी और एस नाम वाली जोड़ियां जोतिष शास्त्र के नुसार ऐसा कहा जाता है कि जिन लोगों का नाम इन दोनों अक्ष्रों से शुरू होता है अगर वह लोग एक दूसरे के साथ मिलकर जाएं तो फिर जिन्दगी भड़े एक दूसरे का साथ मिवाते हैं दूसरे शब्दों में कहाएं तो ये दूनों अक्ष्र वाली जोड़ियां एक दूसरे के लिए परफेक्ट मैच सावित करती हुई करती हैं इन दूनों अक्ष्रों से शुरूआत होने वाले नामों से जुड़े लोग एक दूसरे की वावनाओं को बेहद ही अच्छी तरीके से समझ सकते हैं आपको बता दें कि इन दूनों के बीच प्यार अतना गहरा होता है कि कभी भी छोटी छोटी बातों को लेकर लड़ाई नहीं किया करते दूसरे शब्दों में कहें तो ये दूनों एक दूसरे के लिए ही बने होते हैं दी और बी वाली जोटियां इन दो नामों की जोटियों के बारे में ऐसा कहा जाता है कि इनकी जोटी स्वर्ग महीं बन जाती है और धर्टी पर इंकाम विलन होता है इस नाम वाले हमेशा ही अपने पार्टनर के लिए जीते हैं और एक दूसरे के पिराज जीने का कोई भी मकसर नहीं होता है आपको बता दें इन जोडियों के अंतरगत आने वाले लोगों के अंदर इश्या का भाव कभी भी पैदा नहीं होता यही वज़ा है कि यह लोग हमेशा ही अपने पार्टनर के साथ जिंदगी भत्याद करने का वादा निभाया करते हैं इसके साथ ही साथ अपने दौरा निभाय गए उस वादे को पूरा भी किया करते हैं यही वज़ा है कि इन जोडियों को देखने के बाद ऐसा कहा जाता है कि अगर यह जोडियां स्वर्ग में ही बन कर आती हैं नेक्स्ट नाइन वक्तिसागर से आकाश की रिपॉर्ट अगर आप भी बनना चाहते हैं एंकर और रिपोर्टर, पीजियो एजिटर, कैमरा मैं या पर स्कृप्राइटर तो हम इस संपास करें